Hello friends, कैसे हैं आप सब। मैं आपका अपना मित्र advocate S S Mishra Legal Darpan channel में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूं कि बड़े भाई के संपत्ति में छोटे भाई और बहनों का कब अधिकार मिलता है और किन परिस्थितियों में अधिकार नहीं मिलता है। दोनों ही बिंदुओं पे बात करूंगा, तो इसे जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो देखने के बाद अच्छा लगे तो चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग अपने समाज में, अपने गांव में, अपने घर में देखते होंगे कि जो बड़ा बेटा होता है वो घर का गार्जियन माना जाता है। जब पिता उनके नहीं रहते हैं तो पिता की मृत्यु के बाद बड़े बेटे पे ही सारी जिम्मेदारी आती है और उनको घर का गार्जियन समान माना जाता है। सभी व्यक्ति उन्हें ही गार्जियन मानते हैं और उन पे ही सारी जिम्मेदारी घर का होता है। ऐसे में बड़े बेटे के नाम से कुछ प्रॉपर्टी होता है, जिस प्रॉपर्टी में उनके जो छोटे बेटे और बेटी रहती है, यानी बड़े भाई जो है उनके नाम से जो प्रॉपर्टी है उसमें छोटे भाई और बहन का भी अधिकार होना चाहिए या नहीं, इसे सबसे पहले जानना जरूरी है। इसे जानते हैं। तो निम्न चार परिस्थिति है। जो परिस्थिति यदि है, जो कारण है, तो उस स्थिति में छोटे भाई और बहनों का अपने बड़े भाई के संपत्ति में, बड़े भाई के नाम से जो प्रॉपर्टी है उसमें अधिकार होगा। पहला स्थिति यह है कि यदि पिताजी के मृत्यु से पहले पिताजी के कमाई से कोई ऐसा प्रॉपर्टी खरीदा गया था जो कि बड़े बेटे के नाम से खरीदा गया और वह प्रॉपर्टी पिताजी के कमाई से खरीदा गया है, तो उस स्थिति में छोटे भाई और बहन का अधिकार उस बड़े भाई के संपत्ति में होगा। दूसरा स्थिति है, यदि कोई ऐसा प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी की खरीदारी बड़े भाई के नाम से तो हुआ है, लेकिन वह कोई ज्वाइंट प्रॉपर्टी जो है जिसमें सभी व्यक्तियों का, सभी भाई बहनों का उसमें अधिकार है और उस प्रॉपर्टी को बेच के वो प्रॉपर्टी बड़े भाई ने अपने नाम से खरीदा है, तो उस प्रॉपर्टी में भी छोटे भाई बहन का अधिकार होगा। तीसरा स्थिति ऐसा है कि यदि कोई ज्वाइंट प्रॉपर्टी है, संयुक्त संपत्ति है, उस संपत्ति का कोई इनकम आता है, उस इनकम से यदि उस बड़े भाई अपने नाम से कोई प्रॉपर्टी खरीदता है तो उस स्थिति में भी छोटे भाई बहन का उसमें अधिकार होगा। जैसे कि मान लीजिए आपका कोई एग्रीकल्चरल लैंड है जिसमें अनाज उत्पन्न होता है, उस अनाज को बेच के आपका इनकम होता है, या कोई आपका दुकान मकान किराए पे, संयुक्त मकान है, संयुक्त दुकान है, किराए पे आपने लगाए हैं, उससे जो रेंट मिलता है, उन सब को जोड़ के यदि बड़े भाई अपने नाम से प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसमें भी छोटे भाई बहन का अधिकार होता है।
और चौथा यानी लास्ट स्थिति यह है कि यदि ज्वाइंट फैमिली है, ज्वाइंट फैमिली में सभी भाई इनकम जनरेट करते हैं, सभी भाई कमाते हैं और बड़े भाई के चूंकि गार्जियन होने के नाते सभी भाई, छोटे भाई वो बड़े भाई को सारे पैसा देते हैं, अपनी सैलरी देते हैं और बड़े भाई ने उस पैसे से यदि अपने नाम से कोई प्रॉपर्टी खरीदा है तो उस प्रॉपर्टी में सभी छोटे भाई बहन का अधिकार होगा। तो ये चार परिस्थितियां हैं जिन परिस्थितियों में बड़े भाई के नाम से भी यदि कोई प्रॉपर्टी है तो सभी छोटे भाई बहन का उसमें अधिकार बनता है। अब किन परिस्थितियों में, किन स्थिति में छोटे भाई बहन का अधिकार नहीं होगा, इसको भी देख लेते हैं। तो पहला ऐसा स्थिति होता है कि कोई प्रॉपर्टी ऐसा है जो बड़े भाई के नाम से है और बड़े भाई ने अपना पहले ही परिवार से बंटवारा कर लिया है, यानी ज्वाइंट जो फैमिली था वो न्यूक्लियर हो गया, अपना सेपरेट हो गया है और उसने अपने ही कमाई से यदि कोई संपत्ति अपने नाम से खरीदा है तो उसमें छोटे भाई बहन का अधिकार बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा स्थिति ऐसा है कि यदि बड़े भाई अपना जो प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी किसी को आ, अपना सेवा देता था, किसी के दिल में वो था और उस व्यक्ति ने उसको उस प्रॉपर्टी को गिफ्ट में दे दिया है या फिर वसीयत कर दिया है कोई व्यक्ति, तो उस दूसरे व्यक्ति से जिनका वो सेवा किया, जिनके दिल में वो था, वो व्यक्ति यदि कोई गिफ्ट में दे दिया प्रॉपर्टी या वसीयत कर दिया तो दूसरे व्यक्ति से जो व्यक्ति उसको बड़े भाई को कोई प्रॉपर्टी गिफ्ट में या फिर वसीयत में मिला है उस प्रॉपर्टी को भी वो छोटे भाई बहन को नहीं दे सकता है। छोटे भाई बहन अधिकारी नहीं होता है उस प्रॉपर्टी को लेने के लिए। तो इन दोनों ही परिस्थितियों में छोटे भाई बहन का कोई अधिकार नहीं होता है। तो किस स्थिति में बड़े भाई के प्रॉपर्टी में छोटे भाई बहन का अधिकार होना चाहिए और किन परिस्थिति में नहीं होना चाहिए, दोनों ही स्थितियों को मैंने बताया है। आप लोगों को इसमें यदि कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे comment करके जरूर बताइए, मैं उसका जवाब देने का कोशिश करूंगा। ऑन कॉल यदि आप मुझसे बात करना चाहते हैं, कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप मुझसे ले सकते हैं जानकारी, लेकिन ये पेड सर्विस होगा। तो आज तक के लिए फ्रेंड्स इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।